Hello friends, आज मैं आप लोगों के लिए लेके आई हूँ झटपट वाली रेसिपी, जिसे हम पाँच से सात मिनट में बना के रेडी कर सकते हैं। जब कभी भी लगे कि कुछ बनाने का मन ना हो रहा हो तो आप इस रेसिपी को बना सकते हो, जो कि घर के ही कुछ सामान से आसानी से बन जाता है। तो चलिए फिर बनाते हैं। फ्रेंड्स, अगर आप मेरे चैनल में नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो आज हम इस रेसिपी को बनाएंगे गेहूं के आटे से। उसके लिए क्या करना है, एक कप गेहूं का आटा लेना है। नॉर्मल जो हमारे घरों में आटा है रहता है वही है। तो अब क्या करना है, एक कप गेहूं के आटे में एक कप पानी डालेंगे। पानी डाल के मिक्स कर लेंगे। इस बात का ध्यान रखना है कि आटा पानी सोख करता है, एक कप में एकदम गाढ़ा ही रहेगा, ये पूरा गीला नहीं होगा। तो आप देख सकते हैं इसमें लम्स बन रही है, बहुत ही ज़्यादा गाढ़ा लग रहा है। तो थोड़ा सा इसमें और पानी डालेंगे। तो अब इसमें आधा कप और पानी डालेंगे और पानी डाल के अच्छी तरह से धीरे धीरे प्यार से एकदम घोलेंगे, क्योंकि ये अच्छे से घोलना इसलिए है कि इसमें आप देख सकते हैं कि जैसे मैं पानी डाल रही हूँ वैसे इसमें गुठलियाँ बन रही है। तो थोड़ा सा टाइम लगता है, दो से तीन मिनट का या फिर पाँच मिनट का भी ले सकते हैं कि पाँच मिनट में अच्छी तरह से ये घुल जाएगा। तो अब ये आटा का घोल बन के रेडी हो गया है। तो अब इसमें क्या करेंगे, एक चम्मच सूजी डालेंगे। सूजी डालने से क्या होता है, टेक्सचर बहुत ही बढ़िया आता है। यदि मन है तो डालें, नहीं मन है तो आप बिना सूजी का भी बना सकते हैं। लेकिन सूजी डालने से क्या होता है कि चिकना बनता है, थोड़ा सा क्रिस्पी बनता है, और आटा डालने से थोड़ा सा सॉफ्ट बनता है। तो अब इसमें डाल देंगे नमक अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग, साथ में ही डाल देंगे आधा चम्मच कच्चा जीरा। अब इसमें मैं डाल रही हूँ आधा चम्मच धनिया और जीरा पाउडर। नॉर्मल जो हमारे घरों में सब्जी मसाला होता है ना, वही है। और आधा चम्मच कुटी हुई लाल मिर्च या फिर कह दें चिली फ्लेक्स, जो है आपके पास वो डाल दें। अब डाल के अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। तो हो सकता है यदि जब आप मिक्स करें तो थोड़ा सा गाढ़ा लगे तो आप थोड़ा सा इसमें पानी डाल सकते हैं। अभी ये थोड़ा सा गाढ़ा लग रहा है क्योंकि हमने इसमें सूजी डाला है, तो सूजी थोड़ा सा पानी सोख कर लिया, फूल गया। तो अब इसमें डाल देंगे आधा चम्मच के करीब धनिया पत्ती बारीक कटा हुआ। आप इसमें थोड़ा सा पालक भी डाल सकते हैं, पालक से भी टेस्ट आता है और देखने में सुंदर लगता है। तो देखिए अब ये घोल बन के रेडी हो गया है। हल्का सा कलर के लिए क्या करेंगे, हल्दी पाउडर डाल देंगे। हल्दी पाउडर डालने से क्या होता है, सुंदर लगता है देखने में, और नहीं तो एकदम वाइट वाइट अच्छा नहीं दिखता है। तो अब चलते हैं फिर अब चीला बनाने की ओर। तो चीला बनाने के लिए क्या करेंगे, सबसे पहले एक तवा लेंगे नॉर्मल, जैसे जो भी तवा है, तवे के ऊपर एक चम्मच घोल डालेंगे और घोल डाल के चम्मच को इस तरह से गोल घुमाएंगे। इस बात का ध्यान रखना है कि ये चीला बहुत ज़्यादा पतला नहीं होता है, हल्का सा मोटा ही रहता है, लेकिन सीखने के बाद एकदम ये सॉफ्ट लगता है खाने में। तो ऊपर का लेयर सेट हो चुका है। तो अब इसमें एक चम्मच तेल डालेंगे और तेल डाल के क्या करेंगे, पलट लेंगे। और पलटने के बाद दोनों साइड अच्छी तरह से सेकना है, इस बात का ध्यान रखना है। ऐसा ना करें कि जल्दी में कम सेकें, कम सेकेंगे तो थोड़ा सा टेस्ट डिफरेंट आएगा, और अच्छी तरह से गोल्डन होने तक सेकेंगे तो उसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है।
तो देखिए दोनों साइड अच्छे से गोल्डन कलर का हो गया है, सिक चुका है। तो अब इसे निकाल लेते हैं। बाकी का भी सेम क्या करेंगे, ऐसे ही सेक लेंगे। फ्रेंड्स सारे आटे के चीले बन के रेडी हो गए हैं। आप देख सकते हैं एकदम सॉफ्ट है। आप इसे ठंडे में भी खाएंगे तो एकदम इसी तरह से मुलायम रहेगा। और इसके साथ कोई भी सब्जी के साथ खा सकते हो या फिर अचार, चटनी कुछ भी ले सकते हो या फिर चाय। तो फ्रेंड्स अगर आज की ये रेसिपी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें।